हिमाचल प्रदेश में लोकसभा के चार निर्वाचन क्षेत्रों के साथ साथ विधानसभा के उपचुनाव के छः विधानसभा क्षेत्रों के भी जो रुझान हैं वो सामने आ रहे हैं। धर्मशाला सीट पर जो है भाजपा के सुधीर शर्मा इस वक्त जो है आगे चल रहे हैं। सुधीर शर्मा ने पहले राउंड के बाद जो है वो छः सौ सोलह मतों की जो है बढ़त बनाई हुई है। कांग्रेस के देवेंद्र सिंह जो है दूसरे स्थान पर चल रहे हैं। इसी तरह अगर हम बात करें लाहौल स्पीति की तो यहाँ से पूर्व मंत्री डॉक्टर रामलाल मारकंडा जो भाजपा से बगावत करने के बाद निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर चुनाव मैदान में उतरे थे, उन्होंने जो है यहाँ पर अब दो राउंड की समाप्ति के बाद कांग्रेस की प्रत्याशी अनुराधा राणा से नौ सौ सतहत्तर मतों की जो है बढ़त बनाई हुई है। अनुराधा राणा इस वक्त जो है दूसरे स्थान पर है और कांग्रेस भाजपा के जो रवि ठाकुर हैं वो इस मुकाबले से बाहर होते नजर आ रहे हैं, वो तीसरे स्थान पर हैं इस वक्त। और जो हमारे पास सुजानपुर से जो अपडेट है, सुजानपुर में जो है कैप्टन रंजीत सिंह राणा जो है मात्र छः मतों से जो है आगे चल रहे हैं। आठ राउंड की काउंटिंग हो रही है, एक राउंड के जो है हम आपको परिणाम बता रहे हैं। कांग्रेस के कैप्टन रंजीत सिंह के खिलाफ जो है राजेंद्र राणा मैदान में उतरे हैं। आपको अगर बता दें तो राजेंद्र राणा वही शख्स हैं जो एक मर्तबा जिन्होंने भाजपा के सीएम कैंडिडेट प्रेम कुमार धूमल को विधानसभा का चुनाव हराया था और कांग्रेस के टिकट पर वो चुनाव जीते थे। 2022 का अगर विधानसभा चुनाव देखा जाए तो उस समय भी राजेंद्र राणा जो है कांटे की टक्कर में जो है कांग्रेस के टिकट पर ही विजयी हुए थे। इसी तरह अगर हम चलते हैं अगले विधानसभा क्षेत्र की तरफ, बड़सड़। बड़सड़ का जो है अभी ताज़ा अपडेट जो है वो हमारे पास उपलब्ध नहीं हुआ है। और गगरेट निर्वाचन क्षेत्र की बात करें तो राकेश कालिया यहाँ तीन सौ इक्यावन मतों से जो है आगे हो गए हैं। चैतन्य शर्मा यहाँ पीछे दूसरे स्थान पर दूसरे स्थान पर हैं। अभी यहाँ इस विधानसभा क्षेत्र में तेरह राउंड की जो है काउंटिंग होनी है, एक राउंड अभी अपडेट हुआ है। इसके बाद हम बात करते हैं कुटलैहड़। कुटलैहड़ में जो है यहाँ पे भाजपा के देवेंद्र सिंह भुट्टो जो है वो आगे चल रहे हैं। तीन सौ सतानवे सतानवे मतों का जो है अंतर है और जो कांग्रेस के विवेक शर्मा है वो दूसरे स्थान पर हैं। आपको बता दें कि विवेक शर्मा जो है मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह के पसंद रहे हैं और मुख्यमंत्री ने इनका ऐलान जो है टिकट का पहले कर दिया था। हालांकि जो है अभी भारी उलटफेर की जो है संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। तो, तो ये थे आपके सामने हिमाचल विधानसभा उपचुनाव के ताज़ा अपडेट।